एक दिसंबर 2023 को बॉलीवुड की दो बेहतरीन फिल्में, जिनमें एक रणबीर कपूर की एनिमल मूवी, जबकि दूसरी Vicky Kaushal की Sam Bahadur Movie रिलीज हुई हैं। दोनों ही एक दूसरे से एकदम अलग हैं। एनिमल मूवी जहां बाप बेटे के ज़बरदस्त प्यार को दर्शाती हैं, तो वहीं सैम मानेकशॉ की ज़िंदगी पर आधारित Sam Bahadur Movie देश के प्रति जज्बे और जुनून को बयां करती है।
काम को तेजी से पूरा करने के लिए सोल्जर्स नहीं दूंगा।
वहीं कहानी जितनी अलग है, उतना ही दोनों के Box Office Collection में भी अंतर देखने को मिल रहा है। हालांकि दोनों फिल्में भी बॉक्स ऑफिस पर अच्छा कलेक्शन कर रही हैं। सैकनिलक की शुरुआती आंकड़ों के अनुसार पहले दिन के मुकाबले Sam Bahadur Movie की कमाई में जबरदस्त उछाल आया है। दरअसल दूसरे दिन Vicky Kaushal की Sam Bahadur Movie ने 9 करोड़ 25 लाख की कमाई सहित सैकनिलक के शुरुआती आंकड़ों के अनुसार पहले दिन के मुकाबले Vicky Kaushal की सैम बहादुर की कमाई में काफ़ी उछाल आया है। दूसरे दिन Vicky Kaushal की Sam Bahadur Movie ने 9 करोड़ 25 लाख की कमाई की है, जबकि पहले दिन यह आंकड़ा 6 करोड़ 25 लाख रुपए पर रुक गया था। वहीं दो दिन के कलेक्शन को मिलाकर देखा जाए तो Sam Bahadur Movie ने 15 करोड़ 50 लाख की कमाई भारत में कर ली है, जबकि वर्ल्ड वाइड कलेक्शन की बात करें तो Sam Bahadur Movie की दुनिया भर में 8.4 करोड़ की कमाई हो चुकी है, जबकि फिल्म का बजट मात्र 55 करोड़ रुपए है। ऐसा कहा जा रहा है कि फिल्म बजट की कमाई हासिल करने में कामयाब होगी, जबकि एनिमल के अलावा सलमान खान और कटरीना कैफ की टाइगर थ्री भी सिनेमाघरों में टिकी हुई है, जिसे दर्शकों का खूब प्यार मिल रहा है। अब देखना होगा कि Vicky Kaushal की Sam Bahadur Movie अपनी यात्रा कहां तक तय करती है। धन्यवाद।